नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक नई भर्ती के बारे में जानेंगे। ये जो नया भर्ती का नोटिफिकेशन है ये Shayam Lal college university of Delhi new Delhi के द्वारा जारी किया गया है। और इस एडवर्टाइजमेंट के तहत जितने भी पदों के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट की गई हैं, ऑफलाइन एप्लीकेशन ही इनवाइट की गई हैं। ऑफलाइन एप्लीकेशन जो जमा करवाने का आपको समय मिला है वो कितना रहेगा और किस प्रकार से आप एप्लीकेशन फार्म को भरकर जमा करवा पाएंगे, वह सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। सबसे पहले बात आपको बता दें कि जो आपने अपना ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म इन सभी पदों के लिए जमा करवाना होगा वो केवल एक प्रेस्क्राइब फॉर्मेट है जो कि श्यामलाल कॉलेज या दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से आपको मिल जाएगा। और जो आपने जमा करवाना है वो केवल स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही अपना ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म आप जमा करवा पाएंगे। आगे की वीडियो में आप देखेंगे कौन-कौन सी वैकेंसीज़ हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। देखते हैं आगे कौन-कौन से पद एडवर्टाइजमेंट किए गए हैं। और इससे पहले आपको बता दें इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है वह 18 जनवरी 2021 है, सॉरी 18 जनवरी 2022 है। 18 जनवरी 2022 से पहले पहले आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से श्यामलाल कॉलेज के कार्यालय में आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म जमा करवाना होगा। अब आप देखेंगे आपके वीडियो स्क्रीन पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा एक टेबलेटर फॉर्म में वैकेंसीज का विवरण। सबसे पहला पद है लाइब्रेरियन का, एक पद है जो कि जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित रखा गया है। पॉइंट नंबर दो पर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का एक पद है और ये एक पद जो है ये हैंडीकैप श्रेणी के लिए है और 18 से 35 वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। पॉइंट नंबर तीन पर सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर का एक पद है, ये भी हैंडीकैप श्रेणी के लिए आरक्षित रखा गया है और 18 से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट अभी अप्लाई कर पाएंगे। पॉइंट नंबर चार पर असिस्टेंट की एक वैकेंसी है जो कि जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित रखी गई है और 18 से 30 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। इसी प्रकार जूनियर असिस्टेंट के दो पद हैं जिनमें से ओबीसी का एक है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए एक पद है। 18 से 27 वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जूनियर असिस्टेंट के लिए। पॉइंट नंबर छः पर एमटीएस लाइब्रेरी, लाइब्रेरी के कुल तीन पद हैं जिसमें जनरल श्रेणी के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए एक वैकेंसी है और 18 से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट एमटीएस लाइब्रेरी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसी प्रकार पॉइंट नंबर सात पर एमटीएस कंप्यूटर लैब के लिए एक वैकेंसी है जो कि जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित रखी गई है। 18 से 30 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। इन सभी पदों के लिए आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म ही जमा करवाना पड़ेगा। ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। ऑफिशियली जो वेबसाइट है उसके ऊपर से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। अब देख लेते हैं सबसे पहले जो Last Date रहेगी submission of application form. Application form इसी एडवर्टाइजमेंट के लास्ट भाग में आपको मिल जाएगा और उसको भरकर आपने 18 जनवरी 2022 से पहले आपको अपना स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपने अप्लाई करना होगा।
और अप्लाई करने के लिए आप जो कैंडिडेट जनरल या अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अनरिजर्व पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उन्हें पाँच सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको पे करने पड़ेंगे। जो कैंडिडेट ओबीसी नॉन क्रीमिलियर और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से है, उन्हें चार सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको पे करने पड़ेंगे। जो कैंडिडेट एससी, एसटी और हैंडीकैप श्रेणी से संबंध रखते हैं और इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उन्हें तीन सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करना पड़ेगा। और जो ये फ़ीस है ये नॉन रिफंडेबल है, एक बार आप यदि पे कर देंगे तो आपको ये रिफंड नहीं की जा सकती। डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपको यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की वेबसाइट के माध्यम से आने वाले समय में बताया जाएगा और ये एडमिट कार्ड भी आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से ही डाउनलोड करने होंगे आने वाले समय में, उसी के माध्यम से आपको सूचनाएँ दे दी जाएंगी। इस प्रकार आप इन सभी पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए इस एडवर्टाइजमेंट को एक बार थॉरली पढ़ लें। सबसे पहले जो टीचिंग की एक पोस्ट है लाइब्रेरियन की, जिसके लिए education qualification master degree in library science है पचपन प्रतिशत अंकों के साथ, और नेट नेशनल लेवल टेस्ट आपने क्वालिफाई कर रखा होना चाहिए। जो कैंडिडेट ऑलरेडी पीएचडी डिग्री में जिनका रजिस्ट्रेशन है उन्हें नेट से छूट मिल सकती है। इस प्रकार की इंस्ट्रक्शंस इस एडवर्टाइजमेंट में दी गई हैं। आगे की भी, आगे देख लेते हैं कि जो अन्य पद हैं नॉन टीचिंग में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए, उसका एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, good academic record, master degree पचपन प्रतिशत अंकों के साथ, जो यूजीसी के ग्रेड बी के पॉइंट हैं उनके मुताबिक आपने पास कर रखे होने चाहिए, तभी आप एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आगे देख लेते हैं सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर के लिए जो क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएट या post graduate in computer science, computer engineering, computer technology इसकी ज़रूरी योग्यता है। और इसके बाद असिस्टेंट की बात करें, अठारह से तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और ज़रूरी योग्यता ग्रेजुएशन किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपने पास कर रखी होनी चाहिए और यूनिवर्सिटी यानी किसी भी डिसिप्लिन में आपने कर रखी होनी चाहिए पास ग्रेजुएशन की degree. Good working knowledge on computer आपकी होनी चाहिए। जूनियर असिस्टेंट की जो क्वालिफिकेशन है वो बारहवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, इंस्टीट्यूट से या यूनिवर्सिटी से आपने पास कर रखी होनी चाहिए और इसके साथ आपको टाइपिंग की स्पीड इंग्लिश में पैंतीस शब्द प्रति मिनट या हिंदी में तीस शब्द प्रति मिनट के हिसाब से आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। इसी प्रकार एमटीएस लाइब्रेरी के लिए जो ज़रूरी योग्यता है वो दसवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास कर रखी होनी चाहिए। एक सर्टिफिकेट कोर्स भी आपके पास होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस या लाइब्रेरी या इंफॉर्मेशन साइंस में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। इसके बाद एमटीएस कंप्यूटर लैब के लिए जो ज़रूरी योग्यता है दसवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास कर रखी होनी चाहिए। और डिजायरेबल में computer as a subject secondary level पे आपने बेसिक कोर्स कंप्यूटर में किसी भी इंस्टीट्यूट से आपने पास कर रखा होना चाहिए। इस प्रकार आप इन सभी पदों के जो दी गई क्वालिफिकेशन है इसके मुताबिक आप अपने इन सभी पदों के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए जो आपको समय मिला है वो अठारह जनवरी दो हज़ार बाईस से पहले आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही अपना application form to the principal Shayam Lal college evening university of Delhi GT road Shahdara दिल्ली एक एक जीरो जीरो तीन दो के पते पर आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप अपना एप्लीकेशन फार्म जमा करवा पाएंगे। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। धन्यवाद।